2020 and tomorrow this Atal Jal and Atal Tunnel both will be launched. हाँ, एंड कल और भी एक कार्यक्रम है लखनऊ में, अटल जी का एक स्टैचू, अटल जी मेडिकल सेंटर जो है उसका नामकरण भी अटल मेडिकल सेंटर किया है। वहाँ अटल जी का स्टैचू है। प्रधानमंत्री और राजनाथ जी दोनों वहाँ जाएंगे। आपको पता है लखनऊ से अटल जी कई बार चुन के आए, तो उनका एक तरह से वही पहचान प्रमुख है। तो वहाँ उनका ये एक तरह से स्मारक हो रहा है। अब आते हैं हम सेंसस और NPR पे। ऐसा है, भारत में अभी ब्रिटिश जमाने से देश के जनसंख्या का सेंसस होता है, जनगणना होती है। इस जनगणना में ब्रिटिश जमाने में आजादी के पहले 8 हुए थे, आजादी के बाद 7 हुए, यह अब 8वां यानी कुल मिला के 16वीं जनगणना हो रही है। इसमें सभी लोगों की गिनती ये मुद्दा होता है। इस बार आने वाले यानी 2020 के अप्रैल से सितंबर तक 6 महीने ये काम चलेगा। लाखों लोग इसमें शामिल होंगे, वो घर घर जाएंगे और फरवरी 2021 में इसमें हेड काउंट भी होता है। इस बार टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए ये प्रक्रिया आसान बनाई है। हर बार आपको भी अनुभव होगा कि जनगणना का आपके घर में फॉर्म आता है तो वो इतना लंबा होता है कि वो भरने में घंटा डेढ़ घंटा लगता है। अब इसका ऐप तैयार किया है और इसलिए ऐप पर जो आप भरोगे वो मंजूर होगा, क्योंकि NPR भी एक समझने जैसी है। NPR में national population register ये पहली 2010 में यूपीए सरकार में शुरू हुआ और सारे लोगों का एक रजिस्टर बना और उसके कार्ड मनमोहन जी ने वितरित किए थे। तो 2015 में इसका अपडेशन हुआ और अभी इसका पूरा एक बार नहीं, क्योंकि हर 10 साल के बाद ये करना है, तो 2020 में, हाँ, तो इसमें कोई भी प्रूफ देने की जरूरत नहीं है, कोई भी कागज देने की जरूरत नहीं है। आपके सवालों को पहले ही मैं जवाब देता हूं। इसमें ना प्रूफ है, ना कागज है, ना बायोमेट्रिक है। जो आप कहोगे वही सही है, क्योंकि जनता पर हमारा भरोसा है और इसलिए इसलिए ये जनगणना और national population register, मैं देख रहा था, अभी हमारी कैबिनेट मीटिंग नहीं हुई कि इधर टीवी पर कुछ न कुछ दिखने लगा मुझे, वो सही नहीं है। ये सभी राज्यों ने स्वीकार किया है, सभी राज्यों ने इसके नोटिफिकेशन निकाले हैं और सभी राज्यों में इसके कर्मचारियों के प्रशिक्षण के कार्यक्रम चल रहे हैं। So nothing has been new. पिछले 6-8 महीने से हर 10 साल के बाद ये होगा। 2010 में पहली दफा हुआ, यूपीए ने शुरू किया और इसलिए मनमोहन जी ने उसके कार्ड बांटे। तो एक national population register तैयार होगा, जो भी भारत में रहता है उसकी गणना इसमें होगी। और इसलिए ये इससे क्या होगा, तीन फायदे होंगे। इसका फायदा ये होगा कि टारगेटेड बेनिफिट्स जो होते हैं, समझो आयुष्मान है, उज्ज्वला है, आवास है, सौभाग्य है, ऐसे सभी स्कीम के लिए सही पहचान होना, क्योंकि जनसंख्या में भी, जनगणना में भी और पॉपुलेशन रजिस्ट्री में आवश्यक सारे डिटेल्स आते हैं और सेल्फ डिक्लेरेशन है, और इसके कारण वो सभी और सही बेनिफिशियरीज, सभी और सही लाभार्थियों तक ये बेनिफिट्स पहुंचे, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। अभी भी बंगाल, तमिलनाडु, उड़ीसा, मणिपुर, इसमें पीडीएस के लिए, सर्वम के लिए ये जानकारी उपयोग में लाई जा रही है और राजस्थान में भामाशाह योजना के लिए भी लाई गई। इससे बाकी भी बहुत सारे फायदे हैं, आपको मैं दूंगा। So I just repeat that we are launching a massive program of national census which happens every 10 years. So 2021 is the census year, and housing, every house will be mapped, listed during April and September 2020, and in February 2021 head count will be done. And this time it will not be a long form. Those who will take benefit of the special mobile app which will be created to upload the details. It is self-declaration. No document is required, no proof is required, no biometric is required, and this is already accepted by all the states, and all the states have already notified it, and they have already started their training camp for the employees.
लोग petrol diesel कारों को ना खरीदकर इलेक्ट्रिक कारें ही खरीदें।
This National Population Register
वैसे भी इलेक्ट्रिक कारों का दौर ट्रांसपोर्टेशन को पूरी तरह से बदल कर।
will be Also was started. So this is the 16th census, 7 pre-independence, 8th, and now